अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल और इम्पोर्टेंट साबित होने वाला है। ये वीडियो आप लोगों के लिए एक तरह से अमृत है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो उर्दू का मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question है वो कराने जा रही हूँ। ध्यान दीजिए, आप लोगों के उर्दू के बुक में टोटल 38 चैप्टर है। कितने चैप्टर है? टोटल 38। और उन 38 चैप्टर में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question है, जिसको आप लोग vvi question भी बोल सकते हैं, very very important objective question, जो कि एग्जाम में पूछने की संभावना है, उन सभी इंपॉर्टेंट Objective Question को मैं आज के इस वीडियो से कराने जा रही हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के 38 चैप्टर में से सिर्फ 4 ही चैप्टर का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव कराऊंगी, जो कि आप लोगों के एग्जाम में पूछने की संभावना रहेगी, ठीक है। और बाकी सभी चैप्टर के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कराऊंगी, जैसे कि ये वीडियो हो गया हैशटैग 1 यानी कि पार्ट 1, इसी तरह मैं हैशटैग 2 हैशटैग 3 कर करके 9-10 पार्ट की वीडियो में मैं आप लोगों को टोटल 38 चैप्टर का यानी कि कुल चैप्टर का क्या करूंगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question को करा दूंगी, ठीक है। याद रहे थंबनेल चेंज नहीं होगा। ये हैशटैग 1 का वीडियो है यानी कि पार्ट 1 है, इसी तरह हैशटैग 2, इसी तरह का थंबनेल आप लोगों को मिलेगा, सिर्फ हैशटैग चेंज होगा। ये हैशटैग 1 है, जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हैशटैग 2 हैशटैग 3 इस तरह हैशटैग 4 इस तरह कर कर 9-10 पार्ट में पूरा मैं 38 चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question को करा दूंगी। याद रहे, मैं आप लोगों को फिर से बता रही हूँ, ये इतना इंपॉर्टेंट Objective Question है कि अगर आप लोग चैप्टर को पढ़े भी नहीं है ना और सिर्फ आप इन Objective Question को देख ले रहे हैं और समझ ले रहे हैं, तो आप लोग जाएंगे सेंटर पर एग्जाम देने के लिए तो वहाँ पर आप लोग सही सही टिक लगा कर आएंगे, ठीक है। तो अभी आप लोगों को इस वीडियो का महत्व और आने वाले वीडियो का महत्व समझ में आ गया होगा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अमृत है आप लोगों के लिए। तो चलिए बिना देर किए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियोज़ को लाइक शेयर वगैरह कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इतना ज़्यादा मेहनत करती हूँ तो आपका भी तो फ़र्ज़ बनता है कि आप लोग मेरे लिए ज़रूर कुछ करें, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियोज़ को, ठीक है। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो चलिए अब क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। चलिए, तो अब आप लोग अपना ध्यान यहाँ पर फोकस कीजिए और हर एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखते चलिए और समझते चलिए। तो देखिए यहाँ पर जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि शबनम कमाली कब पैदा हुए, ठीक है। तो शबनम कमाली पैदा हुए थे 1938 ईस्वी को, ठीक है। दूसरा सवाल है शबनम कमाली का असल नाम क्या है? शबनम कमाली का रियल नेम, असल नाम बताना है, तो वो है मुस्तफ़ा रज़ा। और ये क्वेश्चन कितना बार पूछा जा चुका है, तो ये वीवीआई हो जा रहा है यहाँ पर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए तीसरा सवाल है कि शबनम कमाली किस ज़िला में पैदा हुए? तो शबनम कमाली जो है वो सीतामढ़ी ज़िला में पैदा हुए, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। 4 नंबर सवाल है कि सुहैल अज़ीम आबादी के बचपन का नाम क्या था? तो सुहैल अज़ीम आबादी के बचपन का नाम था मुजीबुर रहमान, ठीक है। सवाल नंबर 5 है कि सुहैल अज़ीम आबादी के पहले अफसानवी मजमुए का नाम क्या था?
सुहैल अज़ीम आबादी के पहले अफसानवी मजमुए यानी कि अफसाना कहानी का किताब का नाम बताना है, ठीक है। तो वो था चार चेहरे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए छः नंबर सवाल है कि सुहैल अज़ीम आबादी कहाँ पैदा हुए? तो सुहैल अज़ीम आबादी पटना में पैदा हुए थे। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। सवाल नंबर सात है कि सुहैल अज़ीम आबादी का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? ठीक है, सुहैल अज़ीम आबादी का कौन सा कहानी आप लोगों के सिलेबस में, आप लोगों के बुक में दिया है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि भाभी जान। ठीक, सवाल नंबर आठ है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब हुई? ठीक है, तो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश 10 जुलाई 1910 को हुई थी। ठीक है, 10 जुलाई 1910, 10 और 10, इससे आप आ, मतलब आसानी से याद कर पाएंगे। ठीक, चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर नौ है, ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये भी एक बार पूछा जा चुका है एक दो बार। ठीक है, फ़रार किसका अफसाना है? ठीक है, तो फ़रार जो है आप लोगों के बुक में जो दिया है फ़रार नाम का कहानी अफसाना, वो किसका अफसाना है? देखिए ऑप्शन और अपने से भी बताने की कोशिश कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद मोहसिन। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसाना आप लोगों के बुक में दिया गया है जिसका नाम है फ़रार। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़िए, अगला सवाल है सवाल नंबर दस कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे, यानी कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन जो है वो किस टॉपिक में, किस सब्जेक्ट में माहिर थे? तो वो था नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी। उर्दू के अलावा डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन नफ्सियात में माहिर थे और नफ्सियात उनको पसंद था। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला सवाल है, कमर जहां का ताल्लुक सूबा बिहार के किस ज़िले से है? ठीक है, यानी कि कमर जहां जो है वो बिहार के किस डिस्ट्रिक्ट से, किस ज़िला से बिलोंग करते हैं? तो वो है समस्तीपुर ज़िला। और ये भी क्वेश्चन जो है ना वो वी वी आई है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि कितना बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। वैसे देखा जाए तो ये सारा क्वेश्चन ही वी वी आई है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कहीं से भी इस क्वेश्चन में से कोई भी क्वेश्चन उठाकर आप लोगों के एनुअल एग्जाम में पूछ सकता है, इसीलिए सारे क्वेश्चन को अपने माइंड में फिट करते चलिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अगला सवाल है कि कटी हुई शाख किसका अफसाना है? ठीक है, तो कटी हुई शाख जो है वो कमर जहाँ का अफसाना है। ठीक, ये हो गया आप लोगों का आंसर। अब देखिए अगला सवाल है, कमर जहाँ का ताल्लुक किस यूनिवर्सिटी से था? तो कमर जहाँ का ताल्लुक जो था वो भागलपुर यूनिवर्सिटी से था। अगला सवाल, सवाल नंबर फोर्टीन कि कमर जहाँ के एक अफसानवी मजमुए का नाम लिखिए। तो इस मतलब यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि कमर जहाँ का एक अफसानवी मजमुआ यानी कि अफसाना कहानी का किताब का नाम बताना है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा राइट आंसर चारागर। ठीक है, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी कितना बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसको इम्पोर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को बता रही हूँ।
ठीक है, तो इस तरह पूछता है कि कमर जहाँ के एक अफसानवी मजमूए का नाम लिखिए, यानी कि कहानी का किताब का नाम लिखना है, तो वो हो जाएगा चारागीर। इसको माइंड में फिट कर लीजिए अभी के अभी, ठीक है, और बाकी सभी क्वेश्चन को भी। चलिए सवाल नंबर फिफ्टीन है कि निगार अज़ीम की पैदाइश कब हुई। ठीक है, तो इसमें दिया है उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ सत्तावन और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग अपने से भी बताने की कोशिश कीजिए। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है, ये हो गया आप लोगों का राइट आंसर। चलिए आगे बढ़िए। अब आगे देखिए अगला सवाल है सवाल नंबर सिक्सटीन कि निगार अज़ीम का असल नाम क्या है। निगार अज़ीम का असल नाम रियल नेम बताना है, तो वो हो जाएगा मेहर निगार, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला सवाल है निगार अज़ीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है, यानी कि निगार अज़ीम का कौन सा कहानी आप लोगों के बुक में है, तो वो है आशियाना। ठीक है, अब यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए, ज़रूरी नहीं है कि क्वेश्चन इसी तरह से पूछेगा कि निगार अज़ीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है। ठीक है, क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि आशियाना नाम के अफसाना के अफसाना निगार कौन है, लिखने वाले कौन है, तो वो है निगार अज़ीम। ठीक है, तो इस तरह से भी घुमा फिरा कर भी पूछ सकता है। ठीक है, तो ज़रूर नहीं है कि सिर्फ इसी तरह पूछेगा, इस तरह भी पूछ सकता है कि आशियाना नाम के अफसाना निगार, अफसाना के अफसाना निगार कौन है, तो उसका राइट आंसर निगार अज़ीम हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर एटीन है कि निगार अज़ीम ने किस मजमून में एम ए किया, यानी कि निगार अज़ीम जो है वो किस सब्जेक्ट में एम ए की। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उर्दू फ़ारसी। सवाल नंबर नाइनटीन कि निगार अज़ीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ, तो निगार अज़ीम का जो मजमुआ यानी कि किताब है गहन, वो प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी को। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। सवाल नंबर ट्वेंटी है कि आशियाना के अफसाना निगार का नाम बताइए। आशियाना देखिए यहाँ पर पूछ दिया है ना, मैं यहाँ पर आप लोगों को पहले ही बताई थी कि ज़रूर नहीं है कि सवाल इसी तरह से पूछेगा कि निगार अज़ीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है। इस तरह का से भी पूछ सकता है कि आशियाना के अफसाना निगार का नाम बताइए। देखिए पूछ भी दिया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा निगार अज़ीम। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर ट्वेंटी वन है कि निगार अज़ीम के सफ़रनामा का नाम क्या है। ठीक है, तो निगार अज़ीम के सफ़रनामा का नाम है गर्द आवारगी। अगला सवाल है सवाल नंबर ट्वेंटी टू, जिसका जो क्वेश्चन है वो ये है कि निगार अज़ीम का अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है। निगार अज़ीम का जो अफसाना है आशियाना कहानी, ये किस तरह का अफसाना है, तो वो है नफ्सियाती अफसाना। तो ये हो गया आप लोगों का राइट आंसर।
तो ये था आप लोगों का चारों चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। ठीक है, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।